हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax IIN Note 2 Android Mobile फोन में आप स्क्रीन लॉकिंग साउंड को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और यह सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद काम कैसे करती हैं मैं आपको इस वीडियो में बत करना है इसके बाद आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड में आना है यहां पर आपको स्क्रीन लॉकिंग साउंड का यह option मिल जाएगा इसके सामने वाले बटन को जो है आपको सेलेक्ट करना है तो यह सेटिंग जो है इनेबल हो जाएगी अब यह सेटिंग इने की स्क्रीन लॉक करते हैं तो यह सेटिंग कुछ इस तरीके से काम करती है आपके माइक्रोमेक्स आई एन नोट टू एंड्रोड में तो यहां पर जो है मैं आपको एक तरीका और पता देता हूं आपके मुवाईल फोन में इस सेटिंग को ढूँडने का इस शौटकट तरीका तो यहां पर आपको मुवाईल फोन के पर आना आपको अपने के सेटिंग पैज्य ओपन कर लेना है सबसे उपर आपको सक्षाटर उप्षाटर नजरता पसब puesto अपने sound यहाँ पर type कर देना है तो हम यहाँ पर जो है यह जैसा लिखा हुआ होता है वैसा ही आपको यहाँ पर लिखना है तो यहाँ पर यह देखे नीचे की साइट में option शो हो गया screen locking sound आपको इसे select कर लेना है तो इसे होगा क्या कि आपका mobile phone आपको directly screen locking sound के setting में लेकर आ जाएगा ठीक है जैसा मेरा phone यहाँ पर मुझे लेकर आ गया ठीक है और यह highlight होता है इस तरीके से indicate करता है हमारा phone कि यह screen locking sound पर हम आ चुके हैं ठीक है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका बताया आपके phone में screen locking sound setting को ढूंडने का